हरिही ओम सस्ते श्रिगने साय नमहां ओम नमो भगवते वासुदेवायां ओम स्री देव्येई नमहां ओम भूतानि दुर्गा भुवनानि दुर्गा स्रियो नरसा पिपसुम् स्दुर्गा याद्या धिद्रिष्यं खलुस्यव दुर्गा दुर्गा स्वरूपाद परम नकिंचित नारायनं नमस्कृत्या नरम्चैव नरोतमं देविं सरस्वतिं व्यासं ततो जायमुदीरेद् भक्तवस्तल भगवान को जे स्त्रिमत देव भागत महापुराण को जे जे होस् प्यार भक्त भागव तरू स्त्रिमत देव भागत महापुराण कथा स्त्राउंड कर देए अमने क्रम्मा आजा तपय हमी आजकुन है भाग भाग 125 मा उपस्तित भाई यहां भगवतिले हिमालायलाय आफलाय मन परनी जुन तिथी अनुशार आथवा भार अनुशार को व्रत को भारेमा बताऊन। र कसरी पुजागर्दा राम्रोंच ध्यान योग का भारेमा अपनी बिवीत कुरारू यहां देरी बताऊन। गीता-शाष्त्रको यहां बन्नुशा बेदव्याच जी त्युकुत वाशा भगवतित राई वांतार धियता देवाशा मुदी ताहासर्वे देवी, दर्शन अटो भावन। बेदव्यास जिले जनमे चायलाए बन्नोंचा एशरी किता सास्त्र को पदेश दियेरा भगवति भुवने शरी त्याहा अंतरध्यान हुनुगो ता देविको दर्शन पायरा देवत हरुपनियातन ता प्रशन्ना भई एशता प्रकार को कुराई यहाँ बतावनुँचा भगवति भुवने शरी हिमालाय की शरी भायरा प्रशिद्धा हुनुगो वहाँ पछी संकर भगवान की अर्दांगी नी हुनुभायो यह शरी पताव एगोश तेश पचारी कार्तिकया पईदा भई उने कार्तिकया ले तारका सूर को स्रमार गरेका हुन पूर्वा स्रमाय मा समुद्र मन्थन गरदा अनेक रत्न पईदा भई का थिए तेश बेला भगवती लक्षमी को प्राधर भाव गराउन देवताहरू ले भक्ति पुरुबख भगवती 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 भगव प्रशंग शंपुन मनरत को साधक चा यहां वन्युन्चा मैले बताये को यह रहस्यालाई अरका शामो प्रकट गरना हुदई न जो सत्चा भगवति का भक्त चान उनियरलाई मात्र यह आख्यान श्रौण गराऊनु परद चाए तह उनियरको सारा पाप नाशुन्चा उनिय अरका उद्धार उन्चा यह रहने अवा जो वेदवयासीले जनमे जायलाई बतायों दे उनुन्चा अगाडी गैर जनमे जायले प्रश्ण गरनुन्चा शूरिया चंद्रा नौवय उत्थानाम नरीपाणाम सत्कथा स्तृतं चरितं भवता प्रोक्तं स्तृतं तदम्रता आश्व पदम्हे वेदवयास्मुनी तपायले शूरिया वम्षा चंद्रा वम्षामा उत्पन्न राजाहरुको उत्तं कथा द्वारा अनु प्राणित अम्रित मय चरित्र भरणाम करनु भवयो रमयले तियो अम्रित मय चरित्र स्त्रमण पनी गारे ऐलेमा भगावती जगादम्हे का सम्पुन मन्मंतर अर्मा जुन जुन रुब्बाट पुजागरिन हुँछ जुन जुन ठाओमा जुन जुन कर्मबाट जस्तार जस्तास शरिलियर अपुजेन हुँछ तेश बारेमा शुन्हां चान्चू मने राएचरी भन्नोग जिग् आर्थ रुपा शुन्ना चान्चु वानिराइचारी जन्मे जयले प्रश्ण गर्न भाईको शा आमी आस्टम स्कंदमा प्रविश्गरी सके काचाू श्रमद्य भागत महा पुराण को लहर नुवस यानरी एदी वनिशागी वसी आप प्यारवक्त भागातारू जुन किसिम को ध्यान गानाले मेरो बुद्धी भागाती को शुक्ष्म रुश्वर्म इस्थीर हुना सक्ष त्यो बताऊनो होश्चु जवाटम कल्यानमा प्राप्त हुना सक्षु तत सर्वं बदवी प्रशे नस्त्रेयो अवापनुयात ये सरी बताई एकोश्चु अबम देविको उत्तम् आरधना कसरी गरनु परदाश वन्ने विशायमा अरको प्रशनगा बताऊन दैशु जो नारधना गरनाले मानिसले एस लोकमा कल्यान प्राप्तात गर्शन गर्शन पर लोकलाई पने सुधार्शन प्राथिन समायमा एसरी नारजिले प्रशन प्रवर्तक नारण देवले नारजिलाई जुन कुराबताऊन भयो तेही मा अईले बताई रहे कोशु एक पटक स्त्रीमान देवर्शी नारध नारध पृधिमा पर्याटन गर्दै नारण रिशिका आश्तरमा प्राप्ता होन भयो निस्चिंता वाई बसन भयो ये बंबन भयो त्शिक झटि नारण जिले देव देव महादेव पुराण पुरुषत्तमा जगधा जगधा अधार सरवग्या श्लागनी वरूषत गुना ry०ध ये नारध ये महादेव ये पुराण पुरुषत्तम हे जगधा आधार, ये सर्वग्या ये प्रसम जन्निय अ आने गुंड़वारा श्रम्पन, हजूरले जगत को जुन आधित तत्वरही को छा, तेस्बारे यथो चित्रुपमा बढ़न गरनु होच। यो जगत को भाठ पैदा भायको हो, ये महादेव दियो पताऊनों होच। कसले इसको रक्षया करदे चा, को बाटा इस डगत को अन्टे हुँचा, कुन बेला सबाई कर्मरुका फोलक उधाय हुँचा? कसलाई जाननाले मुहाबाट पईदाउने मायको नास हुन्छ एदेव कुन पुजाबाट, कुन जब बाटर, कुन ध्यान बाट अंदकारमा शूर्य दाय भायजाई आप्षनु रिदय कमधमा प्रकास को उदाय हुन्छ एदेव हजुर्ले मेरा इप्रश्णर को उतार दिनोष जुन उतार बाट संसार का सबै प्राणी अग्यान कंदकारमा डूबे को जगत बाट छिट्टै मुक्ता हुन्छ एशरी बन्दी सगेविशी बिदव्यास जिले अगाडी गायर बन्नु उन्छ देवरशी नारजी बाट सोदीन वयका प्राचिन उताम मुनी महयोगी नारायले देवरशी नारजी को बचनलाई शाधवाद दियर बन्ना लागणु वो अव या भन्नु उन्छ क्ये भन्नु उन्छ बन्दा श्री नारायन वन्नुन चा प्यारवक्त वागतरू श्रीनो देवर्षी वर्यात्र जगत स्थात्वम उत्तमं एन ज्ञाते न मरत्योही जायते न जगत भ्रविम ये देवर्षी नाराजी जगत को उत्तम तत्व को विशायमा सुन्नोस जन तत्व को ज्यानगा नाले माने संसार को आवागा मन को चक्रमा परदाई ना एस संसार को उत्तम तत्व एकमात्र जगदंबिका जो संसार की चाहिं जगदंबिका भगवती एकमात्र के उनुँँँच उत्तम तत्व उनुँँच बन्ने कुरा महिले बताई सकेकोष। देवरसी जो देवता अनी नार जो रिशियरुशन गंदर्व मनिशी जन अरूले पनि यस्ते ही कुरा बताये काशा। सत्वरजर तमनावक तीन गुळदे युक्ता हनु भैका कारण भगवती भवने स्वरी ले नहीं संपुना जगत को स्तिरुजन गरने हुँँश। वाले नहीं जगत को पालन गरने हुँँश और वाले नहीं संभार्वनी गरने हुँश। अब अमा भगवती भवने स्वरी को सिद्ध रिशियरु द्वारा पूजित स्वरुप को बढ़ने स्वरुप लेश्मन गरने भगतारु का पापर को नास गरतास। मनरत पूरा गराउं सराँ अंत्यमा मुक्षय ब्रदान गरदास। ब्रह्माजिका स्वरार अश्चतरुप का पति स्वर्यम हुआ मनुलाई आदी मनु भनी इंस। ती अईश्वर्य सालेरा प्रता भी आदी मनुलाई सबै मनु अंतर का अदी पति मानी एको शा। प्राजिन समाय मा एक दिन स्वर्यम हुआ मनु आफणा पूरिया वान्र पिता ब्रह्माजिको स्यामा तत्पर होनु थे। तेस बला ब्रह्माजिले आफणा शोरा मनु लाई भन्नु भयो हे बाबु। यहे प्रिया तिमीले भगावतिको उत्तम आरधना गर्णु पर्दा चा यह भाबु भगावति भवनेसोरी को अनुग्रह बाट प्रजा श्त्रिष्टी गर्ने तिम्र कारिया शफल होनेशा अरुबाट भवनेसोरी को अनुग्रह चाइनचा। प्रजार को स्त्रिष्टी गर्ने ब्रह्माजिले ये सरी उपदेश गर्णु भायपची महान अईस्वरिया साली स्वयं भोवा मनुले पनी आपनो तपस्चिया द्वारा जगत को कारण रुपा भगवती भुवने स्वरिला प्रसन न वन्नुवो हे जगत का कारण हरु की पनी कारण मानी नोने देवी नमस नमो नमस्ते देवेशी जगत कारण कारणे संक चक्रगदा हस्ते नारायन रिदाश्रिते। प्रमाळ हरु की ज्यात्री नमस नमस नहींुगुगुगुगुगुगुगुगुगुगुगुगुगुगुगुगुगुगुगुगुगुगुगुगुगुगुगुगुगुगुगुगुगुगुगुगुगुगुगुगुगुगुगुगुगुग महामारी को नाश गन होने देवी, ए देवदान भरुद्वारा पुझिता भगवती, महाजुर्लाई नमस्कार गर्दशु। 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 अब इस्ते प्रकारले इंद्रा माहराज त्रिलोकी का श्वामी हुनुभाईच अगेषी बरुन जलाचर प्राणी का उत्तम नाएग हुनुभाईव क्ुवेरधका श्वामी हुनुभाईव यमराज प्रेतर का अधिपती बन्नुभाईव अनि निरिती राक्षे ज़र्गा श्वामी उनुवायो चंद्रामा रष मया बन्नुभायो ए तिलो की का ए तिलो की द्वारा बन्निता भगवती ए लोकवर्य की श्वामी नी ए महा मांगल या स्वरुपिनी अजोदाय नमस्कार गरदाशू ए जगदम्भा माजोलाय बारम करुणा श्वामी नमस्कार गरदासू एशरी वन्नेवसिस्त्ति नाराय बन्नुँञ या नवारजी मनुले एशरी स्थति करेवेशी परा रुपा भगवती नाराय या दूर्गा प्रशन अउनुभायो रभ्रमा का श्वरा मनुषांग भन्नुभायो तियो समय मया। क्ये वन्नुँँछ देविले एराजेंद्र मत तपाई द्वारा वक्ति पुर्वक गडियेको इस्तुतियबं आरधना वाठको सिवाय कीशु ए ब्रह्माजिका सुपुत्रम्बनु महाराज तपाई जुन वर चानुँछ त्यो महागनोस मनुले वन्नुखो करुणा ए करुणा सिंदु बगवती अजुर मेर वक्तिवाठ प्रसन उनुबायको सबनी अजुर का आग्यवाठ मयले गर्न लागेको प्रजार को स्तुरिष्टी नेरविग नतापुर्वक शंपन्न होशु देविले वन्नुब प्रजासर्ग प्रववतु ममानु ग्रहत किलह न नेरविग ने नचर राजेंद्र व्रिद्य साप्य तरुत तरम। ए मनुवाराज मेरु कृपावाठ प्रजाको स्तुरिष्टी अवश्य संपन्न होनेश। नेरविग नतापुर्वक शंदै प्रजाको प्रिद्धी पनी होनेश। मनु जुन मानिशले तपाइं द्वार प्रजाज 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 आनसे ब्रह्म सुन वे अंतरधानम्कता चासी प्षयत अस्त श्यदी मता। ब्रह्माजी का सुपत्र वनु माराज लाई येशली बर दियरा उन्हें मनु का शामु भगवति अंतरधान हनु भाय। ब्रह्माजी का पुत्र प्रता पिरादा मनु ले ब्रह्माजी संग भने हेतात मलाई। तेस तो कुने एकांत स्थान दिनु हस जहां बस्तर प्रचूर प्रजार को स्त्रिष्टी गर्द यग्यारु द्वारा देवेस्तर यग्या पुरुष्का आर्धना गर्नु हस। आपना छरा श्वयंबुवा मनु को प्रार्थना वचन सुने रा प्रमाथमा प्रजापती ब्रह्माजी ले धेरई समय शम्मा विचार गर्नु भायो की यो कार्य कसा दी संपन्न हुना सक्षा। प्रजाको श्रिष्टी गरिरांदा मैले अनन्त समय पिताई सबै प्राणिला आस्तराय दिने पृथिवी जल्ले भारीन र जल्मय भायरा डूबिन मैले स्वचे को कारयलाई भगवान आदी पुरुष्ले मेरो सायक बनेरा अवश्य संपन्न गर्न होने सा जन भगवान को आदेस्मम मा अस्तरित भाय को सु त्स्तरी नारायन दे बन्नुंच एब मिमाम्स तस्तस्याह पत्मयोनी परांतप आये नारत जी मनु एब मरिचि आदी मुणि वर हरुद्वारा चारै तिर भाता घरिन भाय का ब्रह्मा जीकों मनमा येस्तो मिमामस चलिर आये को तियो वहाले परमात्मा को ध्यान गरन वायो, तेस ध्यान को इस्तितिमा वहाँ आको नाशिका को टुपपा वात बुणी अमलो जस्तो अथा बुणी अमला जत्रो परिणाम वायको यवटा वराहा शीशु सहसा प्रकाट भायो गतव सलभगवा नको जै वन्नुन्चाई नारजी ब्रह्मा जिले एर्दा एर्दा इत्यो शीशु आकास मगेरो श्तिर भायो श्याण भर्मा बढ़े रत्यो वराहा शीशु आत्तिको आकार को भायो यो एवट आध्भोद घटना भाय को थियो मरिची आधी मुनीर शनकाधी रिशियोर का साथ रहन भाय का ब्रह्मा जिले वराहा को रूप देखेर मनमन विचार गर्न भाय की वराहा शीशु को ती नियुबाट कुन दिभ्या प्राणी मेरो नाको टुपा बाट बाईर आई मेरा सामो उपस्तित भाय कोशा यो ठुलो आ भाय को संकाबो परमात्मा ब्रह्मा जिले शरी तर्क गरिर अनुदा ततकाल पर्वत राज समान देखिने बराहा रूप दारी भागवान ले गर्जन गर्नुब प्यार वक्त भागवा तरु बराहा रूप दारी भागवान जो बराहा रूप दारी महान देवले आफनु पूर्वा अधि दिशार लाय प्रति द्वनित गराउंदै ब्रह्माजिर वहां का उरी परिवसे का रिशिमुनियर को समुदायलाय अर्शित तुल्याउन भयो वक्तवसल भगवानको जै आपनो खिन्नतलाय हटावने भगवान भराःको गुर आवसुनेर जनलोक तपलोक्र सत्य लोक्मा निवास गरने उत्तम देवतार ब्रामण अरुले संदो बद्धा उत्तम स्तोतर रीक बेद साम बेद एबं अथर्व बेद का सुक्त द्वारा आधि पूरुष भगवान भर अरुष भगवान भराःको इस्तोति प्रारुम्ब गरे ती देवतार ब्रामण अरुको इस्तोति सुनेर अईशोत्यका श्वामी भगवान भराहरुप स्त्री अरी आपनो कृपा मय दर्शन द्वारा ती शवय लाह अनुग्रिही तुल्यार जल्मा प्रवेश गरनु भय भगवान भराहा को बयंकर जटा को आगाद वरा दुखी भायका श्वामूद्री प्रार्थना को श्वर्मा भने श्रणा गतरुका दुख पिडा अरण गरनु उने हे ते मेरो रक्ष्या गरनु श्वामुद्र को प्रार्थना वजन चुनेर शर्व समर्थ यस्तोर आपना धारा माथी प्रतिविलाय दाराण करने धाराण गरने भगवान भराहा दिगस ले कमला लत आलाई दाात मारागता जस्तो शुवाब पाउच तेस्ताई शभाले शभा यो जो शभा मय देखिनु भाय आप्टा धारा मादी पृति पठीवादान गर्नु ने भगवान देवे शरवरा लए देखेरा सुराता मनुषयत देवाधि देव ब्रह्माजीले भगवान वराहको श्तुति गर्नु भायो ब्रह्माजिले वन्नुँँच जीतम्ते पुन्हरी काक्षय भक्ता नामारतिनासना खर्विकृत सुराधार सार्वका मफल प्रदा ये भक्तारुका कस्टनिवार्ण गनोने येके पुरुष ये कमल नायन कुने गजराज शुआउँच पृतिविका साज शुआएको ये हजुद को सरीर कमल लाय उखेलेरा आपनो शुड्मा राखने गजराध को सरीर जही शुआई एकोशा ये स्त्रिष्टी एवं समार करता हे देवेश और हे प्रभु ये दाना वरुको बिनास का लागी अनेक कृत्य संपादन गर्न होने देव देवेश मा अजुदलाई नमस्कार गर्दाशु ये सबई देवता का परम आधार ये ब्रिहत धाम अगाडी वाठा अजुदलाई नमस्कार गर्दाशु 5 पशाडी वाठ पनी नमस्कार गर्दशु, फेडselves पनी नमस्कार गर्दशु, हे देव, मलाय परऊथाको श्तरीष्टी गर्ण अजुले शक्ति साली बनाई, नियुक्त गर्णु वैको हो, हजुरके आज्या को वसमार है र स्तरीष्टी गर्णे र तेस्लाय स्विंगार काम्पनी गरदाशु ये अदी अजुरको शयोग पायर पहले देवता का अधिपती र देवता हरु आफनो बल्रा काल अनुसार अम्रित को विवाजन गरन शफल वाय का थिये अजुरके आग्या वाठा इंद्राले तिलो की को सामराचे प्राप्त गरेका आशन। अजुरके आग्या को आश्रह लिये अरव वरुले जल चर जीवर को स्थाईत्व अनि जलाधी पतित्व र लुवाजन। लोकपाल पदलाई प्राप्त गरेका हुन। अजुरके आग्या वाठा इंद्राप्त गरेका आशन। अजुरके आशन। तत्पर हुन। अजुरके आशन। अजुरके आशन। अजुरके आशन। अजुरके आशन। अजुरके आशन। श्वयम्बुः मनुलाई बन्नुभायो ब्रह्माजीले बन्नुभायो तिरस्वी अरुमा स्तरेष्ट ए महाभावु श्वयम्बुः प्रिथिवी मया स्थानमा रायरा तिमिले उचित रुपमा प्रजा को स्तरेष्टी कर ला ए वीबु देश एवं काल को विवाग यज्य का साधन रुप उत्तम एवं मध्यम स्वाम गरिद्वारा यज्य श्वामी पुरुषरको यजन गरनुः। शास्तरमा बताईको धर्मको आच्रन कर वरना अस्तरम् ड्योस्ता को पालन करनुः। तिमीले येसरी कर्मारु गर्री रहादा प्रधार को ब्रद्धी अवश्य हुने शा आफनो गुण कर्मारा कांती अनुरो बिद्या विनाय शंपन एवं सदा चारी अरुमा स्तरिष्ट पुत्र पैदागर आफनो पैदागरेका उत्तम छोरी अरलाई गुणी एवं येसरी पुरुष अरुका हात्मा स्रुम्पि देव। येसरी आफना स्वरा स्वयम्भुव मनुलाय उपदे शे दियेर तिनलाय प्रजा श्तरिष्टिकों कार्यामा निउक्ता गरी पद्मयुनी प्रह्माजी आफनो धाममा जानु गयो येंद्रिया अगाळी भन्नुँँचा ये शडा तिमिले प्रजा को श्तरिष्टि करा करनी दूर्गामा्ता की जाय होष् ति कञण्या का नाम हेरु रायकाशन आखोती देव अनि प्रसुटि आखोती पहील इन का इन का साथमा मैली अनि प्रसुति प्रक्ष्टिकों कञ्न्या को जो नाम थियो प्रशुति तीने अनि मनु कन्या हरु भाट संसार्मा प्रजा फैलिये। एसरी बताये कोश रुची भाट आकुतिमा यग्यरुप भगवान आधिपुरुस प्रकट होनु भायो। कर्दम भाट देवा उतिमा भगवान कपिल पहिता होनु भायो। प्रमई स्वज्य साली कपिल मुनिले सांख्या शास्त्र को आचर्यका रुपमा प्रषिद्ध पाहुनु भायो। यह ते प्रकारले एसे गरी दक्षयवाठ प्रसुतीमा संतान का रूपमा अनेक कन्यारु पईदा वाए ज़सका संतान का रूपमा देवता तिर्यक मानिस उत्पन्न वाई लोकमा प्रसिट वाई ति सबयला इस्तरिष्टी का प्रवर्तक मान इंचा अवक्त तवस्चा जग रुचिवाटा आकुतिमा पईधा भायका भगवान यग्य पुरुषले याम नामक देवगांशंग मिद्रश्वयम भुः मन्वंतरमा राक्षय सरुवाटा मनुको रक्षय गर्नु भायको थियो। अच्छिवाटा म महायका आकुतिमा बुपञ भायको थियो। पुलहास्त्रम तरफ लागनु वाईवा। आजपनी सांखिया सास्त्रका उपदेशक महान आसयभय का महायोगी कपिल पुलहास्त्रम मा बिराजमान होनुँछा। जशको नाम स्मरण गरनाले मात्र सांखिया योग मा सिद्धी प्राप्त होनुछा। तेस्ता सबै प्रकार का वर प्रदान गरने योगा चाधिया बगवान कपिल को बन्दना गरताश्त्रम रेया बन्नुवायकोषा। तेस्पचाडी मैले मंगल मय मनुपुत्र अरकोष भम्स प्रम्परा को वरणन गरने शुआ अबैस्पचाडी। जशको स्रवन मात्र गर्दा मानिशले प्रम्पत प्राप्त गर्दाश्या। मनुकाच्वरा अरले व्यवाहार को सिद्धिका लागी सबै प्राणी अरले कूशितु लेउनका लागी दुई बर्षता स्वमुत्रको व्यवस्ता गरेका थिये व्यवाहार प्रशित ध्यर्धं सर्वा भूत सुखाप्त ये शरीबताई एकोषा। अगाड़ी गरस्तरी नारायनले वन्मुँचा मनु श्वयम्भोष्यासि जेश्टा पुत्रा प्रियव प्रता है नारजी, श्वयम्भोषमनुका जेठा छवरा को नाम्थिया प्रियवरत, उनी नित्या माता पिताको श्यवामा तत्पर रहन्थि, येस्टेप्रीकाले स इसमदी नामक रानिवाट पवित्र आत्मवायका र गुणवान दस छोरा र उर्जश्वती नामकी छोरी पईदा गरे। ती उर्जश्वती दस छोरा पायवेची पईदा वायकी सबी वन्दा कांची थे। अनि आग्निद्र, इद्मजिव, यग्यबाह, महाविर, रुक्म, सुक्रक अनि गृतप्रिष्ट अनि सवन मेदातिती विती उत्र र कभी नामक ती छोरा लाई अग्नी नामबाट पनी चिनिन्थे। उक्तर दस छोरा हरु मत्दे तीन छोरा कभी सवन र महाविर वैरागी भाये। आत्मविद्यमा पारंगत र ब्रह्म चर्य प्रतिती छोरा हरु परम हम्स नामक आस्त्रम मा शानन्द निष्ट प्रिया भायर वशे। प्रियबाट की दोस्तरी रानिवाट उत्तम तामस्तर रैवत नाम द्वारा विख्यात दिन पुत्र भाये। इप्रताभी प्रियबाट का पुत्र अरु एक एक मन्हुं तरका अधिपति भाये। अपराजीत सक्ति रा इंडिया स्मर्थ्य भाय प्रियबाट ले एक पृत्र अर्वशे सम्मा शासन करें। एक पटको कुराहो जब सुधिया प्रियबाट को प्रतम भागमा प्रकासित भाये का थिये। तब दोस्तरो भागमा अंधकार सही राईको थियो। एस तो संकट देखेरा राजा प्रिया ब्रत को मन मा विचार उधाय की मेरो साचन कालमा प्रिथिमा अंदकार को उधाय कोसा दी होना सकता से अंदकार को प्रिथिमा अंदकार को नास र प्रकास को उधाय कोसा दी होन से मा योग हजी माईश। मा आपनों योग बले प्रतिविमा रहे का यो अन्दकार लाई अटाई दिन्स। अहां एकपठी रात परने अरकपठी उज्याला हुने यह होना सकता ही ना। यह अध्यारोजादी मा सबय अटाई दिन्स। स्वयम्भुवा का स्वराती प्रियाप्रत को येस्तो निशाय गरेरा सूध्य जैंच होकिलो राथमा सवार वहेरा संसारलाई अंदकार रहीत उज्वल तुल्याउंदे प्रतिविको साथ प्रदक्षिना गरे वक्तावर्स्दवागवाना को जय जय होस। राजा प्रियाप्रत ले राथमा स्वार वहेरा प्रिथिविको परिक्रमा गर्दा जाहां जाहां राथका पांगरा गडेका थिये तिहां तिहां लोक हितका लागी साथ समुद्र तयार भाई अनि एस्ते प्रकार लें प्रिधिवी परिक्रमा का बीच का इस्थल अरू बिवाग अनुसार साथ दुईप का रूप मा परिणात भाये र रत का पांगरा धसिये का इस्थल तीन को ती का परखाल बनेर राई तेज बिला देखी प्रिधिमा साथ दुईप तयार भयो जुन दुईप अरू क्रमा सा जम्ब दुईप लक्षे दुईप सालमदी दुईप कुषा दुईप क्रउंचा दुईप साका दुईप र पुष्कार दुईप का नाम बाट प्रसित्त भाये उत्तरोतर क्रमले तिनी अरुको परिणाम दुई-दुई गुणा ठूलों उदेगाएको शा। ती दुई परुको बाईरा तर्फ चारै तिरा विवाक क्रमले समुद्र आपलावित शन। ती समुद्र क्षारोद एक्षूराशोद ग्रितोद ग्षीरोद ददीमंडोदर नाम बाठ परिचित छन। तेस बिला देखी भुमंडल मा साथ समुद्र प्रख्यात भाएको हो। ती दुई परुमा पोईरो जम्बुद्द दुई परुको बाईरा तर्फ चेरोद समुद्रा ले गेरी एको शा। राजा प्रियवरत ले आपना आगनिद्र नामक सोराल आपलावित सालमली दुईप का राज जा आफना अरका छोरा यजबाहूलाई बनाई दिये अनि ग्रीतो द समुद्र द्वारा गेरी एको अति रमणी अकुष दुईप मा प्रियवरत का छोरा इरणिय रेता राजा भाई प्रियवरत का महाबली छोरा धृत प्रिश्ट छ खिर सागर द्वारा गेरी एको पासों क्राउंचा दुईप मा श्वामी भाई अनि प्रियवरत का उत्तम पुत्र मेधाती थी दधी मंडोत समुद्र ले गेरी एको अति सुन्दर साका दुईप का शासक भाई प्रियवरत राजा को अनुमती पायरा उनका छोरा बिती ओत शुद्धत समुद्र ले गेरी एको पुष्कर दुईप का राजा भाई मा राजा प्रियवरत ले आपनी उर्जाश्वती नाम की कन्या सुक्रचार्य लाई दिये अनि सुक्रचार्य की प्रशिद्ध शोरी देवय यानी इनाई उर्जाश्वती बाठ पईदा भाई की राजा प्रियवरत ले शरी शोरहरुमा राजय विवाजन गरे राजय विवाजन गरी विवयक शंपन न वैर इवग मार्गक को आश्रय लिये का थी ये बनर रेशरी बताए एकोशा अजे अगाडी गार स्री नाराणी ले बताऊनोंचा देवर्शे श्रेणो विस्तारं दुईप वर्शा विवेद अता हा एदेवर्शिन आराजी तपाईले दुईप वर्शा का भेदले देवतारु द्वारा गरी एको भूमंडलको विस्तार को विशायमा सुन्वाज मय विस्तार कुर्वक शंक्षपमा चै वर्णन गरनेशु शर्वा पर्थम एक लाख यो प्रकार का रहेका चै जसते इला वरित, रम्यक, हिरणमय, कुरु वर्ष, हरी वर्ष, किमपुरुष, वारत वर्ष, केतुमाल, वदराश्व, ती वर्षा अरु चारै ती रा फैलियेका अती विशाल आठ पर्वत अरुमा ब्विवाजी चै नुको आकार्मा रहेका अरुष, कुणात मक चा योईला वरित वर्षलाई मध्यव वर्ष मानीं चा इसको मध्यवाग मा एक वाग योजन उचाई वायको शुवर नमय शुमेरु नामक पर्वत राज विराजमान चा यो पर्वत नहीं गुलाकार प्रथिवी रूप कमल को कर्णिका को रूप मा ऐस परवत को सिखार भाग बत्तीज अजार योजन मा फहली एको शुम. अशको मुल भाग सुर अजार योजन मा पृतिमा फैली एको श्रवाज पृतिमा पृतिमा प्रवत र कुछर रह खौछौ। इला वर्षा को उत्तर माह तेश कही शिमा को रुपमा नील स्वेत्र स्रिंग वन नाम को पर्वत रहे काशन। इला वर्षा को दक्षिन मा नीशात हेमकोट हिमालाय नामक राम्रतीन पर्वत पुर्वत रहे काशन। इला वर्षा को प्रवत रहे काशन। अने पुर्वामा गंदमाधन पर्वत चा इदुबई पर्वत नील पर्वत देखी लियरा नीशद पर्वत सम्म लंबाईमा फैलिये काशन। चोडाईमा इनेरको विस्तार दुई हजार योजन रहे कोशार। इ दुबई पर्वतले केतु माल वर्शर वद्राश्व वर्शकोशिमा निष्चित गर्दाएमा जान। पर्वत चरण पर्वत रूप्मा शुन्धर विस्ताय प्रकार ले मंदर अनि मेरु मंदर शुपार्श्व कुमोध पर्वत रहे काशन। दस हजार योजन उचाई भायका इपरवत ले चाराई तरफवाट सुमेर परवत ले आड़ दियर चार दिशा ढाके का आशन वनरे शरी बताई एकोशा ती परवत अर्मा आप, जामुन, कदम, बर्का वरिक्षय रायका आशन जुन वरिक्षय लाहरूलाई उक्ता परवत को ध्वाजा मान्ना सगींचा माधि बताई का सबय वरिक्षय एकार योजन उचाहिका आशन ते ती नहीं इनका हागार फैली एका आशन ती वरिक्षय औरको मटाई सै योजन रायकोशा यत्त्रा ठुला ठुला भरिक्षय बोट विरवारू दा रहेशन पैली परवदर्म दूद महा उखुकर श्वादू चले वरियेका चार सर्वर रहेका आशन इसले प्रकारले यहां नर नारी अरला आनंत अप्रतान करने नंदन चैत्रत वाइव राज और शर्वा भद्रा नामक चार देवध्यान पनि रहेका आशन गंदर्वा और उपदे युक्त वाइका वाग्या शाली देवतारू शुन्दरी देवांगानर का साथ मा त्यानरी वस्त अचन सोतंत्र वायर शुखा पुर्वा का विहार गरदाशन तेस्तो महां ठाउं रहेकोशा मंदरा चल मा रहेका एका एका आरा सयोजन अल्गा दिभ्या आपका फ़ल अनेकवार एबं विवन कुरारू चाहिनि अरपण गरोळेरा मन राथ दाए नी पाप समानी अवय दाए नी भगवती अरुना को पुझा गरदाशन बगव्या आधिया माया अतुला अननता पूष्टी इश्वर माली नी अनीम्ध दुस्ट नास करीर कांती दाए नी नाम बूतल मा विख्यात उनुँँछा, उआको पुजाको प्रभावले जाम्भू नद नामक शुवर्ण पईदाव आएको हो, वनरे शरी यहांदरी बताईएको होँछा, अब शरी नाराणे भगवार्ने नारत लायो कथा शुनाओ दे उनुँछा, वेदवियास दिले जनमे सल्वागवान, कोजाई जेहूर